जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करते हैं स्वस्थ होंगे। तो पिछले वीडियो में आप कोरोजन के बारे में स्टडी कर चुके हैं और कोरोजन में रिडॉक्स रिएक्शन इन्वॉल्व होता है, यानी कोरोजन एक रिडॉक्स रिएक्शन का एग्जाम्पल है। तो मैंने दूसरा एग्जाम्पल आपको बोला था कि दूसरा एग्जाम्पल भी हम लोग पढ़ेंगे, तो वो एग्जाम्पल आपका क्या है? Rancidity. जी हाँ, ये इसमें भी रिडॉक्स रिएक्शन इन्वॉल्व होता है, यानी ये भी रिडॉक्स रिएक्शन का ही एग्जाम्पल है, लेकिन मेनली इसमें हम ऑक्सीडेशन की बात करते हैं। ठीक है, तो जहाँ पे रिडक्शन होगा, जहाँ पर ऑक्सीडेशन होगा वहाँ रिडक्शन होगा, यानी रिडॉक्स होगा, लेकिन ये मेनली ऑक्सीडेशन का एक एग्जाम्पल है। तो क्या होता है और इसको कैसे बचाया जा सकता है Rancidity होने से, इसके बारे में आज चर्चा करने वाले हैं। तो मैं डीएनए का यन और आपका प्यारा सा चैनल मिस्ट्री इन केमिस्ट्री। तो क्या होता है तो उसको समझते हैं। आप शादी विवाह में या ऐसे भी जो फास्ट फूड होते हैं, मैदा तेल घी से बना हुआ चीज़ें, इसमें तेल या घी का इस्तेमाल होता है। तो वो कुछ समय के बाद, जैसे सुबह का बना है तो शाम को, या शाम को बना है तो सुबह, यानी कुछ आवर के बाद उसमें क्या होता है, उसका टेस्ट और उसका जो स्मेल है, ऑर्डर, महक बदलने लगता है। तो ये बदलाव क्यों होता है? इसी यानी बदलाव जो होता है उसके टेस्ट में, उसके स्मेल में, उसी को क्या बोलते हैं? Rancidity, यानी बासी का हो, बासी बसी आ जाना फूड आइटम का। और कैसा फूड आइटम, आपका ऑयली हो या फैटी हो, इसको कुछ समय तक खुला छोड़ दें या एक दिन के बाद इसका क्या हो जाएगा, टेस्टलेस हो जाएगा और बैड स्मेल आएगा। इसी घटना को, इसी प्रोसेस को हम क्या नाम देते हैं? Rancidity. तो Rancidity का मतलब होता है ऑक्सीडेशन। तो क्यों होता है? मैंने कहा कि ऑक्सीडेशन होने से होता है। किसकी ऑक्सीडेशन? फैट या ऑयल। किसके प्रेजेंस में? ऑक्सीजन के प्रेजेंस में। तो और उसका रिजल्ट क्या होता है? स्मेल, यानी उसका जो स्मेल है, ऑर्डर है, वो बैड हो जाता है और उसका जो टेस्ट है, स्वाद, वो गड़बड़ हो जाता है। इसी घटना को हम नाम देते हैं Rancidity. तो इसका मतलब क्या है, इसको शब्दों में यदि इसको लिखना चाहें तो क्या बोलेंगे? ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन मतलब समझ रहे हैं ना कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ये उसका ऑक्सीडेशन हो जाता है। Oxidation of oil और फैट प्रेजेंट इन, किसमें प्रेजेंट होता है? Present in food item, in food in food material, बस फूड कर देंगे तो मटेरियल करने की जरूरत नहीं है। फूड रिजल्टिंग इन, क्या रिजल्ट होता है, resulting, resulting into bad smell. क्या हो जाता है, पहले इसका टेस्ट यानी इसका जो स्मेल है वो क्या होता है, खराब हो जाता है, bad smell and bad taste, और उसका टेस्ट कैसा होता है, बैड टेस्ट, बैड टेस्ट, ठीक है, कॉल्ड Rancidity. क्या कहलाता है, Rancidity, इसको क्या बोलते हैं, बसियाना या Rancidity बोलते हैं। क्लियर है? आप देखे होंगे, अनुभव किए होंगे कि शादी विवाह में रात का जो सब्जी बच जाता है वो सुबह क्या होता है, उसका टेस्ट और उसका स्मेल क्या होता है, ख़राब हो जाता है। जनरली, जनरली क्या हकीकत में होता है कि ये हो ही जाता है, तो आप अनुभव किए होंगे। अब इसको कैसे बचाया जा सकता है? क्या आप चिप्स के पैकेट खोले होंगे तो आपको क्या समझ में आता है कि उसमें कौन सी गैस भरी होती है? तो मतलब बचाने के लिए कई उपाय हैं। तो चिप्स भी आपका क्या है, तेल या फैट में क्या है, छना हुआ है, तो तेल में छना हुआ तो वो बैड स्मेल हो सकता है, लेकिन उसको बचाया गया है, कुछ दिनों के लिए रखा गया है। तो इसको प्रिवेंट करने के लिए क्या-क्या method है? तो prevention for rancidity, prevention from rancidity कैसे बचाया जा सकता है? तो आपके पास कई method हैं। पहले, पहला है वैक्यूम पैकेजिंग। वैक्यूम पैकेजिंग क्या कर देते हैं, मतलब जो फूड आइटम होते हैं, जैसे देर, ज़्यादा देर तक, ज़्यादा लंबे समय तक यूज करना है, जैसे बिस्किट हो गया, नमकीन हो गया, चिप्स हो गया, उसको क्या करते हैं कि कोई वहाँ पर पैकेट के गैस को क्या करते हैं, निकाल देते हैं, वहाँ पर कुछ नहीं रहने देते हैं, यानी केवल वो फूड आइटम हो तो उसमें क्या करते हैं, उसका पैकिंग हम वैक्यूम करते हैं, मतलब पैक करते समय पैकिंग जो पैकिंग पैक है उसका पाउच, उसमें से हवा निकाल देना क्या है, वैक्यूम पैकेजिंग, ठीक है। दूसरा flushing with nitrogen, flushing, flushing with nitrogen, nitrogen gas से फ्लश कर देते हैं, यानी जो खुद कुछ चिप्स पैकेट होते हैं उसको क्या करते हैं, नाइट वहाँ पर वैक्यूम न करके उसके जगह पर क्या करते हैं, नाइट्रोजन फिल कर देते हैं। जैसे आप चिप्स के पाउ-, पाउच देखे हैं पैकेट, तो क्या होता है, फूले होते हैं, उसमें कौन सी गैस होती है, हवा नहीं होती, उसमें नाइट्रोजन गैस होती है। तो नाइट्रोजन गैस क्यों भरते हैं, क्योंकि ये नाइट्रोजन गैस ज-, जब कोई फूड आइटम में ऑयल है, मान लीजिए चिप्स ऑयल में छना हुआ है, तो ये ऑक्सीजन यदि रहेगा तो ये फूड आइटम को क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा। क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा। तो हमें इसी को तो रोकना है, तो ऑक्सीजन को क्या करना है, कट करना है। तो कैसे कट किया जा सकता है, उसको निकाल कर और उसके जगह पर क्या भर दिया जाए, नाइट्रोजन। तो ये नाइट्रोजन ऑयल को कोई रिएक्शन इसके साथ कोई रिएक्शन नहीं होता, तो ये ऑक्सीडाइज नहीं होगा। तो ऑक्सीडाइज नहीं होगा तो इसका स्मेल और इसका टेस्ट क्या होगा, चेंज नहीं होगा। इसलिए जो पाउच पैकेट होता है वो फूला फूला होता है, क्योंकि उसमें नाइट्रोजन फ्लश यानी भरी जाती है। ठीक है, चलिए दो हो गया। तीसरा है आपका, तीसरा है एंटीऑक्सीडेंट यूज करते हैं फूड पैकेटिंग में। क्या करते हैं पैकेजिंग के समय, anti used antioxidant, using antioxidant. अब ऑक्सीडेशन को रोकने के लिए जो चीज़ मिलाया जाता है उसे एंटीऑक्सीडेंट बोलते हैं, एक्सीऑक्सीडेंट। ठीक है, एंटीऑक्सीडेंट यानी ऑक्सीडेशन को प्रिवेंट करने के लिए जो भी केमिकल उसमें मिलाया जाता है फूड आइटम, उसे बोलते हैं एंटी, एंटी मतलब समझ रहे हैं ना, उल्टा, ऑक्सीडेंट। ठीक है, जैसे कुछ एंटीऑक्सीडेंट के नाम क्या हैं, बी एच टी मतलब butylated, butylated, butylated hydroxyl toluene, hydroxyl, hydroxy toluene, ये, ये B T, B H T बोलते हैं, butylated hydroxy toluene, shortcut B H T. और इसी तरह से विटामिन सी, विटामिन सी जो आपका है एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। यदि फूड आइटम में इसको मिला दिया जाता है तो ये लंबे समय तक मतलब, अ, इसका स्मेल और टेस्ट बरकरार रहेगा, ख़राब नहीं होगा। तो दो हो गया, तीसरा हो गया। चौथा क्या करते हैं, अ, फ्रीजिंग करते हैं, यानी रेफ्रिजरेशन, फ्रीजिंग कर लेते हैं, यानी कूल टेम्परेचर पर इसको रख देते हैं, फ्रीजिंग या लो टेम्परेचर पर कूल कर लेते हैं, फ्रीजिंग कर लेते हैं, फ्रीजिंग बाय फ्रीजिंग। तो क्या करते हैं इसमें कि आप जानते हैं कि जो फूड आइटम होते हैं जनरली फ्रिज में रख देते हैं लो टेम्परेचर पर। ऐसा करने से क्या फ़ायदा होगा कि लो टेम्परेचर पर जो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस है वो कम हो जाती है, होगा ज़रूर लेकिन उसका रेट बहुत कम हो जाती है। तो आप समझ गए कि आप चाहे तो पैकेजिंग यानी जो फूड आइटम पैक किए जाते हैं वैक्यूम पैकिंग कर सकते हैं, या उसके जगह पर उसमें नाइट्रोजन गैस भर सकते हैं, मतलब गैस निकाल कर नाइट्रोजन गैस भर सकते हैं। नाइट्रोजन गैस ऑक्सीडेशन से, ऑक्सीडेशन होने से रोकता है, जैसे आप चिप्स पाउच, चिप्स पैकेट में देखे होंगे।
अनुभव किए होंगे। यूजिंग एंटीऑक्सीडेंट जैसे विटामिन सी, बी एच टी, ये सब यूज करके क्या करते हैं, उसको फूड आइटम को प्रिवेंट करते हैं Rancidity से। चौथा है बाय फ्रीजिंग या रेफ्रिजरेशन में करके क्या करते हैं, लो टेम्परेचर बना पर फूड आइटम को स्टोर कर लेते हैं, जिससे कि क्या होता है, उसका ऑक्सीडेशन प्रोसेस स्लो हो जाता है और फूड आइटम खाने योग्य बना रहता है। क्लियर है? तो ये हो गया आपका क्या, Rancidity क्या होता है और उसको कैसे रोका जा सकता है। तो मुझे आशा है कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो ऑक्सीडेशन फिर से एक बार समझ लीजिए ब्रीफ में। Rancidity क्या है, मतलब महकना। देखिए सड़ना अलग चीज़ है, बैक्टीरिया फंगस लगना रोटी पर ब्रेड पर वो अलग चीज़ है, वो, वो अलग प्रोसेस है। कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे की रोटी पर या ब्रेड पर जो फफूंद लग जाती है यानी फंगस लग जाता है, वो भी क्या है, ऑक्सीडेशन है, वो बायोडिग्रेड डिग्रेडेशन है, वो अलग चीज़ हुआ। वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से नष्ट होना अलग चीज़ है और उसका टेस्ट और उसका स्मेल बदलना अलग चीज़ है। तो यहाँ पर मेनली है कि ऑक्सीडेशन होना किसका, ऑयल या फूड का, किसमें प्रेजेंट होते हैं, फूड आइटम में प्रेजेंट होते हैं, उसका रिजल्ट क्या होता है, बैड स्मेल और बैड टेस्ट हो जाता है, इसी को बोलते हैं Rancidity. इसको रोकने के लिए हमारे पास कुछ उपाय हैं, जिसमें ज़्यादातर आप ये देखे होंगे कि जो फूड पाउच मतलब चिप्स पाउच होते हैं वो फूला होता है, उसमें क्या भरा होता है, नाइट्रोजन, जिससे कि ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन प्रोसेस नहीं हो पाता या हो, ठीक है, बहुत स्लो होता है या नहीं होता ना के बराबर, क्योंकि वो ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं होता। ठीक है, ये हो गया आपका Rancidity. तो ये चैप्टर आपका फिनिश है। अब आप इसके multiple choice question, in text question आप करिए, जहां प्रॉब्लम हो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो में साथ देने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।